नमस्कार प्यारे दोस्तों, मैं mansi gulati आशा करती हूँ आप लोग स्वस्थ हैं, निरोग हैं, नियमित रूप से मेरे साथ योग कर रहे हैं। आज हम आंखों की दृष्टि को बढ़ाने के लिए योग करेंगे, eyesight के लिए। तो चलिए साथ में करते हैं। सबसे पहले आरामदायक स्थिति में बैठ जाइए। ध्यान मुद्रा, मुद्रा ऑफ नॉलेज। आंखों को बंद करिए, मन को शांत रखिए। गहरी सांस लें। ओम का उच्चारण करेंगे। Om is a beautiful mantra. हमें तीन शब्दों को जोड़ना है, आ उ मा। आ 50%, उ 30%, रेस्ट 20% मा। ये बहुत क्लैरिटी को लेके आता है हमारी जिंदगी में, पॉजिटिविटी को लेके आता है और हैप्पीनेस को। तो इसको जरूर करिए। तो चलिए अब हम करेंगे breathing exercises. All the breathing exercises are for cleansing our internal body. Body को डिटॉक्स करने के लिए हम सारी ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे कपाल भाती। कपाल का मतलब स्कल, भाती का मतलब शाइन। तो हम लोग साथ में मिलके शाइन करेंगे कपाल भाती के साथ में। तो अपने हाथ को घुटनों पे रख लीजिए। Inhale, forceful exhalation, navel pulling back to the spine. कपाल भाती, इसको 10 बार 10 काउंट के लिए करिए, 3 बार करिए, आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फिर करेंगे हम लोग कपाल भाती। अपने घुटनों पे हाथ को रख लीजिए, आंखों को बंद करिए, गहरी सांस लीजिए and forceful exhalation through our nose.
अपने हाथ को ऊपर रख लीजिए, फेसिंग अपवर्ड। आंखों को बंद कर लीजिए, मन को शांत रखिए एंड रिलीज। कपालभाति जरूर करिए, अच्छा रहता है, कंसंट्रेशन के लिए अच्छा रहता है, आईज के लिए अच्छा रहता है, डाइजेशन के लिए अच्छा रहता है, तो इसको जरूर करिए। चलिए मैं आपको एक और क्रिया बताती हूँ, इसको हम बोलते हैं सिंपल क्रिया। सिंपल क्रिया में अपनी सांसों की गति को बढ़ाइए, इनहेल करते हुए, एक्सहेल करते हुए, बहुत अच्छा रहेगा। राइट एंड लेफ्ट, गहरी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। इनहेलेशन का मतलब अपनी बॉडी को एक्सपैंड करना, तो इसको ज़रूर करिए, इससे हमारी लंग कैपेसिटी भी इंक्रीज होती है, एज भी एक्सपैंड होती है। एक्सहेलेशन का मतलब कॉन्ट्रैक्ट करना, अपने स्टमक को कॉन्ट्रैक्ट करना, अपनी बॉडी को कॉन्ट्रैक्ट करना, इससे भी आपकी बॉडी पूरी तरह डिटॉक्स होती है। तो इस क्रिया को ज़रूर करिए और इसका आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब आंखों को, आंखों की दृष्टि को बढ़ाने के लिए योग करेंगे। बहुत सिंपल सी योगासन का अभ्यास करेंगे। हम एक फुट की दूरी पे just place your finger, alignment shoulder, so make sure about it, आप इसको सही करिए। अब सिर्फ अपना फिंगर टिप को देखिए, इंडेक्स फिंगर की तरफ देखिए दस सेकंड के लिए। बहुत धीरे से राइट की तरफ लेके जाइए। कोशिश करिए अपनी आंखों को ब्लिंक ना करें, होल्ड करिए एंड रिलीज। चलिए एक बार और करते हैं। राइट साइड पे किया, लेफ्ट भी करेंगे। इस तरह से रखिए दस सेकंड के लिए। कोशिश करिए अपनी आंखों को ब्लिंक मत करिए। 45 degree, come back very slowly and release. Eye की एक्सरसाइजेस करने से पहले वार्म अप करना बहुत ज़रूरी है, तो ये बहुत अच्छा वार्म अप था। अब हम एक आसन आपको बताएंगे जो बहुत अच्छा रहता है। ऊपर की तरफ देखिए, लुक डाउन, राइट, रिलीज। चलिए एक और आसन करते हैं। इसके साथ इस आसन को जरूर करिए। Place your hand, pull it upward और आंखों को ब्लिंक करिए एंड रिलैक्स, रिलीज। तो दोस्तों, मैं आशा करती हूँ आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा होगा। अपने विचार सुझाव हमसे जरूर शेयर करें। हर आसन को तीन बार जरूर करिए, अच्छा रिजल्ट मिलता है हमें। और be consistent with your practice. रोज योग करिए, स्वस्थ रहिए, निरोग रहिए। हम आपको फिर मिलते हैं। धन्यवाद।